Hey guys, welcome back to my channel. अगर आप अपने पार्टनर से दूर हैं और उनके साथ कोई भी आपका कांटेक्ट नहीं है और उनके बारे में जानना चाहते हैं कि क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त, या आपके बारे में क्या फीलिंग्स है उनके मन में, नो कांटेक्ट सिचुएशन अगर है या सेपरेशन में है आप दोनों, तो जानते हैं candle wax reading के थ्रू आपके पार्टनर या स्पेसिफिक पर्सन जिसके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनकी current feelings और डीप इमोशंस। कैंडल को लाइट करेंगे, उसके बाद आपको कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करके उनका नाम लेना है तीन से सात बार और उनका चेहरा भी आपको याद करना है ताकि आपका जब फोकस उनके ऊपर रहेगा तो उनकी एनर्जी यहाँ पर आ जाएगी और उनके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त वो क्या सोच रहे हैं। तो चलिए कैंडल को लाइट करते हैं। आपको अपने अपने पार्टनर का नाम लेना है, उनके बारे में सोचना है, उनका चेहरा याद करना है, उनके साथ बिताया हुआ वक्त याद करना है। ये कलेक्टिव और timeless reading है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, किसी के साथ भी रेजोनेट कर सकता है। तो ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर है पूरी तरीके से नेगेटिव एनर्जी से बाहर आ चुके हैं और ये प्लानिंग भी कर चुके हैं कि अगला स्टेप उनको क्या लेना है इस सिचुएशन में जब आप दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में ही नहीं हैं। शायद आपके कांटेक्ट को, नो कांटेक्ट सिचुएशन को बहुत टाइम भी हो चुका है, एक दूसरे से बात किए हुए या एक दूसरे को रियल में मिले हुए बहुत टाइम हो चुका है, ऐसा लगता है। बहुत टाइम गुजर गया। इनकी एनर्जी पहले जो थी बहुत स्टक एनर्जी थी, मतलब किसी सिचुएशन में फंस गए थे, अटक गए थे ऐसा लगता है, और अभी उसके, उससे बाहर निकल चुके हैं और इन्होंने बहुत सोच विचार कर लिया है कि आपको कैसे अप्रोच करना है, कैसे आपको मिलने को आना है, या कैसे आपको एक्सप्लेनेशन दे, या कैसे आपको प्रूव करे कि वो दोषी नहीं है। तो यहाँ पर जो राशियाँ, ज़ोडिएक साइंस जो महसूस हो रहे हैं स्ट्रांगली, वो है एरीज यानी कि मेष, टॉरस वृषभ, पाइसेस मीन राशि, एक्वेरियस कुंभ राशि, सैजिटेरियस यानी कि धनु राशि, स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि। ये साइंस यहाँ पे स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, महसूस हो रहे हैं।
तो आपके पार्टनर की एनर्जी में एक अजीब सा ट्विस्ट है। मतलब ये ऐसा है कि ये शांत हो गए हैं, शांत होके सोच रहे हैं। अ, ऐसा लग रहा है कि जब इनका काम भी ख़त्म हो जाता है, अगर ये जॉब करते हैं तो काम ख़त्म हो जाने के बाद भी इनका मन नहीं करता है कि घर पे जाएं। इस टाइप की सिचुएशन है। मतलब घर में जाना इनके लिए अजीब सी फीलिंग लाता है। मतलब ये उनको लगता है कि बाहर ही रहें, किसी के साथ रहें, किसी दोस्त के साथ टाइम स्पेंड करें, मतलब घर नहीं जाना चाहते हैं। कुछ अजीब से ख्याल आते हैं आपके बारे में, ऐसा लगता है। यहाँ पर जो इनिशियल्स अभी फ़िलहाल जो दिखाई दे रहे हैं वो है आई, जेड, उसके बाद S, L, Y, T, P और एम। तो आपके पार्टनर की जो फीलिंग्स हैं बहुत इमोशनल फीलिंग्स हैं। मतलब ऐसी फीलिंग्स नहीं है कि हाँ चलो, हाँ हैप्पी है तो हैप्पी, सैड है तो सैड, ऐसे नहीं। ये इमोशनल है। इमोशनल मतलब अंदर से रो रहे हैं, अंदर से दुखी है, किसी को बता नहीं पा रहे, ना घर के लोगों को बता सकते हैं कि मैं अंदर से रो रहा हूँ, ना उनके सामने रो सकते हैं, ना दोस्तों के सामने रो सकते हैं कि मैं आ, कि देखो कितना कमज़ोर हूँ। ये भी दिखाने नहीं चाहते। मतलब वो अपनी साइड जो इमोशनल साइड है वो नहीं दिखाना चाहते। इनको ऐसा दिखाना है कि मैं बिंदास हूँ, मैं हैप्पी हूँ। अजीब सी उलझन है आपके पार्टनर के माइंड में इस रिश्ते को लेकर और आपको लेकर। एक बहुत ही वंडरफुल टाइम स्पेंड करना चाहते हैं आपके साथ, एक वंडरफुल फ्यूचर चाहते हैं आपके साथ। सिर्फ आपके साथ अगर ज़िंदगी हो तो बस आपके साथ हो, ऐसा लगता है इनको। अगर आप नहीं हैं तो इनको ज़िंदगी नहीं चाहिए ऐसे लगती है। मतलब बेकार सी ज़िंदगी है मेरी, इस टाइप की इनकी फीलिंग्स है। मतलब जीना है तो आपके साथ, नहीं तो नहीं जीना है। मतलब इतने बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इमोशंस हैं इनके आपके लिए। फिर से ऐसा ही लग रहा है यहाँ पर कि घोड़े पर कोई इंसान बैठकर आ रहा है।
ऐसे सिंबल बना है कि घोड़े पर कोई इंसान बैठ के आ रहा है, यानी कि शादी की वाइब्स है, शादी की एनर्जी है, शादी की फीलिंग्स है। मतलब एक तो ये बात हो सकती है कि इनकी फैमिली में शादी को लेकर बहुत डिस्कशन है या इनके पीछे पड़े हैं कि शादी कर लो, अभी तुम्हारी एज हो गई। अगर, अ, मेल है फीमेल है दोनों के लिए भी ये है सेम सिचुएशन कि फैमिली वाले पीछे पड़े हैं कि अभी तो शादी कर लो, इस साल शादी कर लो, बारिश के पहले शादी कर लो, ऐसी कुछ तो फीलिंग्स है। मतलब शादी को लेकर बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब्स है। एक तो आपके साथ शादी हो सकती है या इनकी शादी फिक्स कर, करने की कोशिश की जा रही है, किसी और के साथ हो सकता है, लेकिन इनका दिल नहीं मान रहा है कि मतलब इनको शादी करनी है तो आपसे, इनका दिल आप पे फिदा है, तो उस दिल में और किसी के लिए जगह नहीं है, ऐसी सिचुएशन है। मतलब शादी अगर करनी है तो सिर्फ आपके साथ, नहीं तो इनको शादी नहीं करना है, ऐसे ही सिंगल रहना है। उस टाइप की बहुत स्ट्रांग फीलिंग्स हैं कि शादी करेंगे तो आपके साथ, नहीं तो सिंगल रहना है, किसी के साथ नहीं। अगर लाइफ पार्टनर होंगे तो आप। इनका दिल बहुत भर भर के आ रहा है, मतलब रो रहे हैं ऐसा लगता है। मतलब स्ट्रॉन्ग इमोशंस होते हैं ना, जैसे बबल्स फॉर्म हो रहे हैं, दिल भर कर आता है आपके बारे में सोचकर, ऐसा लग रहा है। बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, बहुत स्ट्रॉन्ग इमोशंस, इमोशनली आपसे अटैच्ड हो गए आपके पार्टनर, मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इमोशंस है आपको लेकर। यहाँ पर ऐसी भी वाइब्स है, ऐसी भी एनर्जी है कि आप दोनों अलग नहीं हुए हैं अपनी मर्जी से, लेकिन कराया गया, आप दोनों को अलग कराया गया। किसी ने तो आप दोनों को ज़बरदस्ती अलग किया है, या तो किसी ने इनको इन ये तो किसी के बहकावे में आ गए हैं, या फिर जानबूझकर कुछ करके आप दोनों आप दोनों के बीच झगड़ा कराया गया। मतलब ऐसा कुछ किया जिसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे से दूर हो गए, ऐसे यहाँ पर लग रहा है। उस टाइप की एनर्जी है, बहुत नेगेटिव, किसी ने कुछ किया ही है आपके और आपके पार्टनर के बीच आप दोनों को अलग करने के लिए, ऐसी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग वाइब्स है। लेकिन वो वक्त जो सेपरेशन का था वो ख़त्म होने वाला है, ये भी यहाँ पर एनर्जी है। मतलब आपका यूनियन होकर रहेगा, फिर से एक दूसरे के साथ ही रहेंगे आप, ऐसा यहाँ पर लग रहा है।
क्योंकि आपके पार्टनर ऐसे स्ट्रॉन्ग माइंड के हैं, मतलब ये एक बार अपने मन में ठान लेते हैं तो उसको कोई नहीं बदल सकता, ऐसे लग रहे हैं। मतलब बहुत एक बार जो सोच लिया वो सोच लिया, इन्होंने आपको सोच लिया एज ए लाइफ पार्टनर तो सोच लिया। अभी चाहे इनके घर वाले कितनी भी कोशिश करें किसी और से शादी करवाने की, ये मानेंगे नहीं, ऐसा लगता है। किसी के बारे में ऐसा भी लग रहा है कि आपके जो लवर है या आपके जो पार्टनर है या जो स्पेसिफिक पर्सन है आपके नेबर ही है, आपके आसपास ही रहते हैं और आप दोनों में सेपरेशन है या कोई झगड़ा हुआ है और ये हमेशा आपके यहाँ से ही गुजरते हैं, शायद मोटरसाइकिल से हो, कार से हो, आपके यहाँ से गुजरते हैं और ये चाहते हैं कि आपकी और उनकी नज़र एक हो जाए, एक दूसरे को देख ले, ऐसे चाहते हैं। ऐसे भी लगता है कि कोई विंडो से झांकता है या चुपके से देखता है अपने पार्टनर को आते जाते, लेकिन बात नहीं कर रहे, ऐसी भी वाइब्स है। मतलब ये आपके नज़दीक ही रहते हैं लेकिन बातचीत बंद है, ऐसा लगता है। किसकी एनर्जी है ये मुझे पता नहीं है, आपके साथ रेजोनेट हो सकती है कि आपके आसपास ही रहता है आपका पर्सन, चाहे मेल है फीमेल है, और आप उनको चुप चुप के देखते हैं या वो आपको चुप चुप के देखते हैं आते जाते और एक दूसरे से बात नहीं करते हैं, इस टाइप की फीलिंग्स है। आपके पर्सन आपको स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट नहीं दिया था आज तक, अभी तक, अगर ये मेल है तो, क्योंकि इनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी, इनका जॉब के बारे में कुछ लग रहा है, मतलब इनका जॉब कुछ खास नहीं था, ये खुश नहीं थे सैलरी को लेकर, खर्चे बहुत ज़्यादा थे और सैलरी बहुत कम थी, ऐसी सिचुएशन लगती है जिसके वजह से ये शादी का कमिटमेंट, कमिटमेंट देने को आ, पीछे रह गए, मतलब श्योर नहीं थी, श्योरिटी नहीं थी आपको रिलेशनशिप के बारे में, ऐसा लगता है यहाँ पर। यहाँ पर गणेश जी का भी सिंबल होकर आया है, ऐसा लगता है कि गणेश जी है, गणेश जी का आशीर्वाद है और गणेश जी के पास, गणेश जी के आ, आप, आप अगर मानते हैं गणेश जी को तो ऐसा है कि उनके पास जो भी मांगते हैं आपकी हर मुराद पूरी करते हैं वो, हर संकट में आते हैं वो। गणेश जी की कृपा हर एक के ऊपर होती है और वो जो भी आप मांगते हैं वो आपको ज़रूर देते हैं। या फिर आप गणेश मंदिर में जाते होंगे, ऐसा भी यहाँ पर लगता है आज के एनर्जी में।
और यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर के जो घर वाले हैं, शायद किसी के पार्टनर के घर वाले ऐसा लगता है यहाँ पर एनर्जी में कि लव मैरिज के खिलाफ है, पता नहीं क्यों। अभी ज़माना तो बहुत आगे गया, लेकिन इनके घर वाले पुराने ख्यालात के हो सकते हैं, शायद इनको लव मैरिज पसंद नहीं है, ऐसा लगता है। ये किसी के साथ रेजोनेट हो सकता है तो कमेंट में ज़रूर बताएँ कि क्या आपके पर्सन की फैमिली लव मैरिज के ख़िलाफ़ है या आपकी फैमिली लव मैरिज के ख़िलाफ़ हो सकती है, ऐसी यहाँ पर एनर्जी है। क्यों ऐसा करने का? दो प्यार करने वालों को जुदा करने में क्या इनको खुशी मिलती है, भगवान जाने। कितने लोग दुखी होते हैं, कितने कमेंट्स आते हैं कि वो लोग अपने पार्टनर को इतना चाहते हैं, इतना सोचते हैं उनके बारे में कि रीडिंग देखकर कमेंट करते रहते हैं नीचे। आज भी यही हम कहेंगे कि किसी का भी अगर रीयूनियन आप चाहते हैं अपने पार्टनर के साथ तो ज़रूर उनका नाम और आपका नाम कमेंट में कीजिए, तो आपको रिप्लाई में स्विच वर्ड भेजा जाएगा। साथ ही साथ आपके लिए हीलिंग और प्रेयर्स भी की जाएंगी ताकि जल्दी से जल्दी आपका रीयूनियन हो जाए। क्योंकि एनर्जी जब भेजते हैं आपके पार्टनर तक पहुंची जाती है, चाहे कहीं से भी आप एनर्जी भेजो, आपको विश्वास रखना है और एक बार भी आपको नेगेटिव नहीं सोचना है। तो ऐसा यहाँ पर लग रहा है कि आपके पार्टनर के पीछे शादी के लिए तो पड़े हुए हैं फैमिली मेम्बर्स, इनके दोस्त, इनको रिश्ते भी आ रहे हैं, लेकिन ये ये बिल्कुल नहीं मान रहे क्योंकि दिल में आप बसे हो, दिल में और किसी के लिए जगह नहीं है। ऐसी यहाँ पर true feelings आपके पार्टनर की है कि दिल में आप बसे हो। जैसे कि वो गाना था, बहुत पुराना गाना है नाइन्टीज़ का, दिल में बसे हो तुम। तो दिल में आप बसे हो इनके, तो और, और किसी के लिए जगह हो ही नहीं सकती। और ज़बरदस्ती शादी किसी के साथ करके ना वो खुश रहेंगे, ना उनके जीवन साथी खुश रहेंगे। और शादी के बाद भी ये आपसे ही रिलेशन रखेंगे, ऐसा लगता है। शायद ये कहना यहाँ पर गलत होगा, लेकिन क्या करें, मतलब इंसान की फीलिंग्स किसको आप रोक नहीं सकते फीलिंग्स को। इसलिए शादी उससे होनी चाहिए जिससे आप, जिसके साथ आप खुश रह सकते हैं या जिससे आप चाहते हैं कि उसी से आपकी शादी हो।
यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि जो आपके पार्टनर है, पर्सन है, चाहे मेल है फीमेल है, जॉइंट फैमिली में रहते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो इस शादी के खिलाफ हो सकते हैं, या फिर आपने इनसे कहा हो कि हमको सेपरेट रहना है, इस इसके वजह से आप में कुछ दूरियां आ गई हैं कि क्योंकि इनके फैमिली को बिल्कुल पसंद नहीं है कि इनकी शादी होकर ये अलग रहें। तो आपको भी थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना होगा। अगर इनकी जॉइंट फैमिली है तो आपको एडजस्टमेंट ज़रूर करना होगा इनके साथ, क्योंकि इनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है। ये डिप्रेस्ड हो जाते हैं ये सोचकर, क्योंकि आपको नहीं छोड़ना चाहते इसलिए डिप्रेस्ड हो जाते हैं। आपसे प्यार बहुत है इसलिए डिप्रेस्ड हो जाते हैं। तो यूनिवर्स भी आपको यही कहना चाहता है कि जो सच्चा लाइफ पार्टनर आपका होगा, आपके नसीब में जो होगा वही आपको मिलेगा। आपको ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही नेगेटिव सोचकर नेगेटिव एनर्जी में जाने की ज़रूरत है। पॉजिटिव ही होगा, विश्वास रखिए। आज के रीडिंग में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल से जुड़ने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you universe.